लोकसबाचनाव 2024 से ठीक पहले सियासी उथल पुथल के क्या मायने हैं ये समझना बेहत जरूरी है चुकि बिहार की नई NGA सरकार में जो सबसे खास है वो है नितीश फैक्टर जो हर गठवन्दन को जरूरी लगता है बिहार की सियासी तस्वीर बदल गई है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के विज़ै रच को रोकने के लिए जिस इंडिया गठवन्दन का गठन हुआ उसके सूत्रधार मुख्यमंतरी नितीश कुमार अब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के सार्थी बन गए हैं साल 2005 के बाद से बिहार में नितीश फैक्टर जीत की गैरेंटी है नितीश कुमार जिस गठवन्दन के साथ रहे जीत हुई अभी लोगसभाचुनाओ बिलकुल सिर्पर है फरवरी के बाद कभी भी लोगसभाचुनाओ की तारीखों का एलान हो सकता है ऐसे में बीजेपी के लिए नितीश फैक्टर को समझना बेहत जरूरी है नितीश इंडी गठवन्दन के सूत्रधार थे बिहार में जातिगत सर्वे कराया बिहार में 75 प्रतिशत आरक्षन को पास कराया शिक्षक बहाली पार्ट 1, बहाली पार्ट 2 कराई आरक्षन और बहाली के मुद्दे पर नितीश कुमार इंडिया घठवन्दन से लेकर एंडीय तक के लिए जरूरी बन गए ऐसे में लोकसभाचुनाओं में नितीश के बगैर वोट शिप्ट कराना मुश्कल टास्कों हो गया था अगर नितीश कुमार एंडिये में वापसी नहीं करते तो माना जा रहा था कि बिहार में 2019 लोकसभाचुनाओं के नतीजों को दोहराना एंडिये के लिए मुश्किल है 2019 में बिहार में PM मोदी CM नितीश की जोडी ने करीब करीब क्लीन स्विप्ट किया था एंडिये को 40 में से 49 सीटों पर जीत मिली बीजेपी को 17 सीट, जेडियू को 16 सीट मिली थी एलजेपी को 6, कॉंग्रेस ने सर्फ एक सीट जीती थी आरजेडी खाता भी नहीं खोल पाई थी आंकडे तस्दीक करती है कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और नितीश के गटबंधन में लालू यादव की पाटी जीरो पर आउट हो गई थी अब जबकि नई सरकार का गठन हुआ है उसमें चुनाओ को देखते हुए जातिय समिकरन को भी साधने की कोशिश की गई है नितीश के सिपह सालार में समराठ चौधरी, कोईरी, कुस्वह समाज से हैं विजय सिन्हा कायस्त, प्रेम कुमार पिछला वर्ग, विजय चौधरी भुमिहार, बिजेंद्री यादब यादब समुदाय से, श्रवन कुमार कुर्मी समुदाय से, संतोष कुमार सुमन, महादलित समुदाय से और सुमित कुमार सिंग, राजपूत जाती से हैं। यानि नितीश कैबनेट में अगड़े पिछडों के साथ महादलित समाज को भी साधने की कोशिश की गई है अभी मिशन 2024 की शुरुवात हुई है जिसका असर बिहार विधान सभा 2025 में भी जरूर पड़ेगा बिरो रिपोर्ट जी मीडिया